और इसी अध्याय में आगे जाकर के भस्म धारण की महत्ता बताया है। कहते हैं कि यह जो भस्म है, विद्वान ब्राह्मण है, वो उस भस्म को लगा करके महापातक जनित अत्यंत दारुण पापों से भी तत्काल छूट जाता है। ये भस्म ऐसा है, इसका कोई लेपन करता है तो कितना ही बड़ा पाप क्यों न हुआ हो उससे उससे छूट जाता है, इसमें संशय नहीं है। रुद्राग्नि का जो सबसे उत्तम बल है वही भस्म कहा गया है। इससे पहले भी हमारी चर्चा हुई है, शिवपुराण में लिखा है, मैं केवल स्मृति करा दूं, और वो ये कि बिल्व पत्र के जो काष्ठ हैं, बेल के वृक्ष के जो काष्ठ हैं, उनको जला करके जो भस्म संग्रहित किया जाता है, यह रुद्राग्नि से उत्पन्न भस्म माना जाता है और यह सर्व सर्वश्रेष्ठ है, ये कहा गया। कहते हैं अतः जो सभी समयों में भस्म लगाए रहता है वह वीर्यवान माना गया है। भस्म में निष्ठा रखने वाले पुरुष के सारे दोष उस भस्माग्नि के संयोग से दग्ध होकर के नष्ट हो जाते हैं। जिसका शरीर भस्म स्नान से विशुद्ध है, सभी अंगों में भस्म लगाने को भस्म स्नान कहते हैं। तो ऐसे कई हमने संतों का दर्शन किया होगा। कुंभ के मेले में, यहाँ पर जूनागढ़ में जो शिवरात्रि में मेला लगता है सौराष्ट्र में, उन उसमें ये सारे साधुओं के दर्शन होते हैं। उसमें कई साधु ऐसे होते हैं जो पूरे शरीर पर भस्म रमाते हैं, ये ही भस्म स्नान है। तो कहते हैं कि जिसका शरीर भस्म स्नान से विशुद्ध है वह भस्मनिष्ठ कहा गया है। जिसके सारे अंगों में भस्म लगा हुआ है, जो भस्म से प्रकाशमान है, जिसने भस्ममयी त्रिपुंड्र लगा रखा है तथा जो भस्म से स्नान करता है वह भस्मनिष्ठ माना गया है। भूत प्रेत पिशाच तथा अत्यंत दुस्सह रोग भी भस्मनिष्ठ के निकट से दूर भागते हैं, इसमें संशय नहीं है। भस्मनिष्ठ से वो तो दूर भागेंगे ही भागेंगे, क्योंकि भूत प्रेतों को लगता है कि ये हमारे जैसा ही है, हम भी शिव के गण हैं और ये भी शिव जी का गण है, तो एक ही देवता के दो भगत हैं, वो परस्पर क्यों लड़ेंगे, क्यों एक दूसरे को कष्ट देंगे, तो वो दूर ही रहते हैं, यानी उसको किसी प्रकार का कष्ट नहीं होता। कहते हैं यह शरीर को भासित करता है, प्रकाशित करता है, इसलिए भसित कहा जाता है। भस्म के लिए एक शब्द है भसित। पापों का भक्षण करता है, इसलिए इसका नाम है भस्म। भूति यानी ऐश्वर्य कारक, ऐश्वर्य देने वाला होने के कारण ही इसको भूति या विभूति भी कहा जाता है। और विभूति रक्षा करने वाली है, इसलिए उसका एक नाम रक्षा भी है। तो भस्म के महात्म्यों को लेकर के यहाँ और क्या कहा जाए। भस्म से स्नान करने वाला व्रती पुरुष साक्षात महेश्वर देव कहा गया है। यह परमेश्वर रुद्राग्नि संबंधी भस्म शिव भक्तों के लिए बड़ा भारी अस्त्र है, क्योंकि उसने धौम्य मुनि के बड़े भाई उपमन्यु के तप में आई हुई उप आपत्तियों का निवारण किया था। इसलिए सर्वथा प्रयत्न करके पाशुपत पाशुपत व्रत का अनुष्ठान करने के पश्चात हवन संबंधी भस्म का धन के समान संग्रह करके सदा भस्म स्नान में तत्पर रहना चाहिए।